हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। एपिसोड 25 की शुरुआत में वैन युनचंग की मॉम से कहने लगती है कि मैंने रिसर्च असिस्टेंट की पोजीशन के लिए अप्लाई किया था ताकि मैं युनचंग की उसके करियर में मदद कर पाऊं, लेकिन ये पोजीशन गुएंजन की गर्लफ्रेंड को दे दी गई है। गुएंजन ने अपनी गर्लफ्रेंड को ये जॉब दिलवाने के लिए जरूर अपने कनेक्शंस का इस्तेमाल किया होगा, वरना सुवियन जैसी अंडर ग्रेजुएट को ये जॉब नहीं मिल सकती। आंट कहने लगती है कि ये तो बहुत ही गलत बात है, तुम्हारे अंकल जब वापस आएंगे तो मैं उनको ये जरूर बताऊंगी और वो यकीनन इस मामले को सीरियसली हैंडल करेंगे। अब युनचंग की मॉम ये सारी बात जाकर गुएंजन के डैड को बता देती हैं। डैड कहने लगते हैं कि इस पोजीशन के लिए हाई डिग्री की डिमांड नहीं की गई, लेकिन फिर भी मैं गुएंजन को रिलेशनशिप और काम को मिक्स करने नहीं दूंगा। आज सुवियन लाइब्रेरी में होती है तो दो लड़कियां सुवियन को देखकर बात करने लगती हैं कि क्या फायदा हमारी इतनी मेहनत करने का जबकि ये पोजीशन प्रोफेसर की गर्लफ्रेंड को ही दे दी गई है। ये सुनकर सुवियन को अच्छा नहीं लगता और ये यहाँ से चली जाती है। फैंगमिन फैंग गुएंजन के साथ लंच कर रहा होता है तो इसको फोन पर बहुत सारे मैसेजेस आते हैं जिनको देखने के बाद फैंगमिन फैंग परेशान हो जाता है। फैंगमिन फैंग गुएंजन को दिखाता है कि इन दोनों की पिक्चर जो कि वैन ने ली थी वो हर जगह वायरल हो गई होती है और सब यही बातें कर रहे होते हैं कि सुवियन ने ये पोजीशन हासिल करने के लिए गुएंजन का इस्तेमाल किया है। गुएंजन ये देखकर परेशान हो जाता है और साथ ही गुएंजन को नोटिस आ जाता है कि वैन को इस पोजीशन के लिए चुन लिया गया है। अब जियांग भी इन्हीं रूमर्स को देख रही होती है और इसके साथ ही ये सुवियन को बताती है कि गुएंजन ने इन सभी रूमर्स को मानने से इनकार कर दिया है और साथ में टेस्ट के रिजल्ट भी दिखाए हैं कि सुवियन रिटन टेस्ट में नंबर 1 आई है जबकि वैन का नंबर 9 है, इसलिए इस पोजीशन का फैसला करने के लिए वैन और सुवियन का दोबारा से टेस्ट करवाया जाए। अब गुएंजन डॉक्टर वांग से कह रहा होता है कि सुवियन ने खुद इस इंटरव्यू में पार्टिसिपेट किया था बगैर किसी की मदद हासिल किए, तो सिर्फ एक पोस्ट की बिना पर ये पोजीशन वैन को कैसे दी जा सकती है जबकि टेस्ट में सुवियन नंबर 1 पर आई थी। डॉक्टर वांग कहते हैं कि इस पोस्ट से पहले ही इस पोजीशन का फैसला हो चुका था क्योंकि सुवियन का एकेडमिक स्कोर वैन से कम है और इसके साथ प्रोफेसर do भी यही सोचते हैं कि वैन के अंदर रिसर्च असिस्टेंट बनने की ज्यादा एबिलिटी है। अपने डैड का नाम सुनकर तो गुएंजंग हैरान हो जाता है। रात में गुएंजंग घर पर जाता है और अपने डैड से कहता है कि सुवियन ने ये टेस्ट पास कर लिया था तो फिर आपने अपनी पावर का इस्तेमाल करके वैन को ये पोजीशन क्यों दे दी है। डैड कहने लगते हैं कि ये लड़की पहले भी एक स्कैंडल खड़ा कर चुकी है तो मैं नहीं चाहता कि इसको हायर करके हॉस्पिटल का सुकून तबाह हो जाए। गुएंजन कहता है कि वो काम सुवियन का ही था लेकिन उसको कॉलेज से निकाल दिया गया। वो मेडिसिन में काफी टैलेंटेड है और वो अपने काम को भी बहुत पसंद करती है और मेरे लैब को टैलेंट की ही जरूरत है। डैड कहने लगते हैं कि लैब को सुवियन की जरूरत है क्या तुम्हें? गुएंजन कहने लगता है कि हर कोई आपकी तरह नहीं है जो अपने हॉस्पिटल में काम करने वाली नर्स को बाद में वाइफ बना ले। ये सुनकर गुएंजन के डैड को गुस्सा आ जाता है, लेकिन गुएंजन की स्टेप मॉम इनको ऐसा करने से रोक देती हैं। गुएंजन अपने डैड को दिखाता है कि 90% पब्लिक चाहती है कि वैन और सुवियन का दोबारा से टेस्ट लिया जाए और अगर आप अपने हॉस्पिटल में इंसाफ कायम करना ही चाहते हैं तो आपको ये कॉम्पिटिशन करवाना होगा। ये कहकर गुएंजन यहाँ से चला जाता है। फिर जब गुएंजन घर आता है तो सुवियन बहुत खुश होती है और उसको दिखा रही होती है कि एडिशनल टेस्ट का नोटिस आ गया है। अब सुवियन गुएंजन को फ्रूट देती है, कहती है कि इस सब का क्रेडिट मेरे बॉयफ्रेंड को जाता है। गुंजन कहता है कि तुम इस दफा सबको अपनी असली स्किल दिखा दोगी। सुवियन कहती कि ऐसा ही होगा। आज हॉस्पिटल के सभी प्रोफेसर्स के सामने सुवियन और वेन का टेस्ट लिया जाना होता है। प्रोफेसर do सुवियन से पूछते हैं कि क्या तुमने कभी कोई पेपर पब्लिश करवाया है अपना? सुवियन कहती है कि जब मैं कॉलेज में थी तो मैंने अपना एक पेपर लिखा था। प्रोफेसर do कहते हैं कि तुम्हारा और वेन का पेपर बिल्कुल एक जैसा है और अगर तुम दोनों ने इसके लिए मिलकर काम किया था तो फिर इस आर्टिकल के ऑथर पर तुम्हारा नाम क्यों नहीं है? सुविन कहने लगती कि जैसे स्पॉन्सर को मैंने इस आर्टिकल के बारे में बताया था तो इस आर्टिकल को फर्स्ट प्राइज के लिए चुन लिया गया था। मैं तो खुद इस बात पर हैरान हूँ कि आखिर फर्स्ट प्राइज सिर्फ मिस when को ही क्यों मिला है। वैन कहने लगती कि मुझे फर्स्ट प्राइज मेरे काम के बदले में मिला है। सुविन कहती है कि ये सारी रिसर्च अगर तुम्हारी है तो फिर तुम्हें ये तो याद होगा कि तुमने किस मेथड के जरिए से फॉल्स पॉजिटिव को अपने टेस्ट में अवॉइड किया है। वैन इस बात का सही से जवाब नहीं दे पाती और सुविन उस मेथड के बारे में बताने लगती है जो इसने अपने पेपर में लिख कर रिपोर्ट किया था। वैन ने भी अपने पेपर में इसी मेथड को इस्तेमाल किया है, लेकिन वैन के पेपर को रिव्यू करने वाले को ये बात रियलाइज ही नहीं हुई कि वैन के मेथड से कोई भी रिजल्ट नहीं आ सकता। सुविन वैन से कहती है कि तुम अपना पेपर खुद विड्रॉ करवाओगी या फिर मैं एक और रिपोर्ट करूं। ये सुनकर प्रोफेसर do कहते हैं कि हर डिपार्टमेंट में पब्लिश होने वाले पिछले 5 सालों के पेपर को इन्वेस्टिगेट किया जाएगा और अगर किसी ने अपने पेपर में बेईमानी करने की कोशिश की है तो किसी को माफी नहीं मिलेगी। और प्रोफेसर do mister वांग को वैन और सुवियन का पेपर दोबारा से चेक करने के लिए कहते हैं। ये सुनकर वैन तो बहुत ही ज्यादा डर रही होती है। सुविन गंजन के पास आकर अपना आउटफिट दिखा रही होती है, कहती है कि स्कूल में टेस्ट के लिए मैंने ये पहना है, क्या मैं डॉक्टर की तरह दिखाई दे रही हूँ? तो गंजन कहता है कि तुम डॉक्टर हो और फिर ये सुवियन की पिक्चर्स लेने लगता है। गंजन सुवियन से कहता है कि तुम वैन से जीत गई, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हमारे बारे में जो गॉसिप्स हैं वो गायब हो गए हैं। क्या तुम वाकई में मेरे साथ काम करने के लिए तैयार हो? सुवियन कहती है कि हाँ, क्योंकि मैं यहाँ पर अपनी मेहनत के जरिए से आई हूँ। गंजन कहता है कि अब से मैं मिस सुवियन को 24/7 अपनी सर्विसेज देने के लिए तैयार हूँ। सुविन कहती है कि तुम्हारी तो बहुत ज्यादा आइडेंटिटीज हैं। गुंजन कहते हैं कि एक और भी है, सू फैमिली का सन इन लॉ, और इसे पूछने लगता है कि आखिर तुम अपनी मॉम से मिलाने के लिए मुझे कब लेकर जाओगी? सुविन कहती है कि देर हो रही है, मैं सबवे के थ्रू हॉस्पिटल जाऊंगी और तुम ड्राइव करके आ जाना, अब हमारी हॉस्पिटल में मुलाकात होगी। ये कहकर सुविन यहाँ से चली जाती है। सुविन हॉस्पिटल पहुंचती है तो यहाँ पर इसकी मुलाकात वेन से हो जाती है। वेन कहने लगती है कि तुमने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि मैं अपने डैड से कहूँ कि वो तुम्हारी आंट का नाम इस मेडिसिन की ट्रायल में शामिल कर लें, लेकिन अगर मुझे पता होता कि तुम हमें ही तबाह करने वाली हो तो मैं तुम्हारी कभी मदद नहीं करती। सुविन कहती है कि साइंटिफिक रिसर्च का जाती मामलात के साथ कोई भी लेना देना नहीं है, इसलिए तुम दो अलग मामलों को मिक्स नहीं करो। वेन कहती है कि एक बात मैं तुमसे कहना चाहती हूँ कि अगर तुमने मेरे डैड के काम को तबाह करने की कोशिश की तो उसका अंजाम अच्छा नहीं होगा। ये कहकर वेन यहाँ से चली जाती है। अब सुविन को याद आने लगता है कि ये अपनी क्लासमेट लियांग से कहती है कि वेन और तुमने स्टूडेंट यूनियन का प्रेसिडेंट बनने के लिए कम्पीट किया है, तो अब तुम वेन के खिलाफ रूमर्स क्यों फैला रही हो? लियांग कहती है कि मैंने अपनी आंखों से देखा है कि when pre president को वॉच गिफ्ट कर रही थी। हम दोनों के पॉइंट्स बहुत करीब करीब थे, तुम भी जानती हो कि उनका वोट कितना मैटर करता है। वैन कहने लगती है कि मैंने प्रोफेसर की वॉच उनको वापस की है। लियांग कहती है कि मैंने खुद देखा था कि वो एक ब्रांड न्यू वॉच है और ये सुवियन से कहती है कि वैन झूठ बोल रही है। सुवियन कहती है कि क्या तुम्हारे पास इस बात का सबूत है? तो ये कहने लगती है कि वैन झूठ बोल रही है और तुम्हें एक दिन खुद इस बात का अंदाजा हो जाएगा कि आखिर तुम किसकी मदद कर रही हो। और सुवियन को आज समझ में आ जाती है कि लियांग उस दिन सच बोल रही थी। आज हॉस्पिटल में इन्वेस्टिगेशन के रिजल्ट लग गए होते हैं, जिसके नतीजे में वैन की PhD degree उसे ले ली गई होती है। अब प्रोफेसर ही ग्वेंजन के पास आकर कहने लगता है कि तुमने सुवियन और वैन के दरमियान जो मसला है उसको इस्तेमाल करके मेरे पे इल्जाम लगाया है। ग्वेंजन कहते हैं कि तुम भूल रहे हो कि तुमने अपनी ही स्टूडेंट की रिसर्च चुरा कर दूसरी स्टूडेंट को दे दी थी। प्रोफेसर यही कहता है कि तुम अपने फायदे के लिए मुझसे लड़ रहे हो, इसीलिए सुवियन के खातिर तुम अपनी रेपुटेशन को दाव पे नहीं लगाओ। ग्वेंजन कहता है कि अगर सुवियन ने साबित कर दिया कि वो ठीक कह रही थी तो प्रोफेसर ही कहता है कि फिर मैं ये हॉस्पिटल छोड़कर चला जाऊंगा। ग्वेंजन कहता है कि इसके साथ तुमने माजी में जो कुछ किया है तुम उसको एडमिट भी करोगे और सुवियन से माफी मांगोगे। प्रोफेसर ही कहता है कि ठीक है, लेकिन अगर सुवियन ये प्रूव नहीं कर पाई तो तुम उसके साथ ये हॉस्पिटल छोड़कर चले जाओगे। ग्वेंजन इसे ये डील कर लेता है। सुवियन लैब में होती है, ग्वेंजन इसके पास आता है और इसने जो इसको टास्क दिया होता है उसके हवाले से क्वेश्चंस पूछने लगता है। सुवियन को जिस सवाल का जवाब नहीं आता उस पर गोयनजन इसको डांटने लगता है कि तुम्हें सही से पेपर्स पढ़ने चाहिए थे, आखिर तुम इस सवाल का जवाब क्यों नहीं दे पाई हो। दूसरा डॉक्टर कहने लगता है कि प्रोफेसर गुएंजन, हम जानते हैं कि आप बहुत स्ट्रिक्ट हैं, लेकिन आपने सुवियन को एक ही दिन में इतना काम दे दिया है, उसने तो अपनी डिग्री भी कंप्लीट नहीं की, इसीलिए सुवियन के साथ ऐसा होना नॉर्मल है। गोयनजन सुवियन के पास आता है, कहने लगता है कि अगर तुमने अपनी असली काबिलियत नहीं दिखाई तो बाकी सब यही समझेंगे तुमने ये जॉब अपने कनेक्शंस के थ्रू हासिल की है। काम के बाद जब सुवियन कार में आकर बैठती है तो गोयनजन इसको ड्रिंक देता है और कहने लगता है कि मुझे तो लगा था कि तुम मुझ पर गुस्सा होगी। सुवियन कहती है कि मैं तुम पर गुस्सा क्यों होंगी जब मैं ये जानती थी कि तुम मेरी मदद कर रहे थे। घर पर आने के बाद गुएंजन सुवियन से कहता है कि कोरिया डिजीज की मेडिसिन की ट्रायल के बारे में जितने भी पेपर्स लिखे गए हैं हम उनको बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। सुवियन कहती है कि ये तो बहुत सारा काम है, मुझे एक टीचर से प्यार नहीं करना चाहिए था। गुएंजन कहते हैं कि इस बात के पछतावे के लिए काफी देर हो गई है। फिर ये दोनों खाना खाने लगते हैं। युनचिंग जब घर आता है तो इसकी मॉम इसे कहने लगती है कि वैन को रिसर्च असिस्टेंट की जॉब भी नहीं मिली और अब वो हॉस्पिटल में भी नहीं रह सकती, तो तुम उसको अपनी कंपनी में क्यों हायर नहीं कर लेते। युनचिंग इस बात पर गुस्सा हो जाता है, लेकिन इसकी मॉम इसको मनाने लगती है कि तुम्हारी कंपनी को वैन की ही जरूरत है। युनचिंग अगले दिन वैन से मिलने के लिए आता है। ये वैन से कहता है कि मेरी कंपनी को मार्केट मैनेजर की जरूरत है, तुम आकर मेरी मदद कर सकती हो। वैन कहती है कि जब तक तुम्हें मेरी मदद की जरूरत है मैं तुम्हारी मदद करूंगी। आज प्रोफेसर वैन मिस्टर यांग से कह रहे होते हैं कि रिपोर्ट आ गई है, इन तीनों पेशेंट्स को कोरिया डिजीज की मेडिसिन लेने के बाद ही एनोरूसियम हुआ था, आखिर तुम इस सब को कैसे एक्सप्लेन करोगे? यांग कुछ कहने वाला होता है तो प्रोफेसर when कहते हैं कि तुम कमेटी को इसके बारे में रिपोर्ट करोगे और अब वही इसका फैसला करेंगे। लेकिन मिस्टर यांग अभी भी अपनी बात पर कायम होता है कि इसमें कंपनी की कोई गलती नहीं है। प्रोफेसर when कहने लगते हैं कि हम डॉक्टर्स हैं और हमें पेशेंट्स की हेल्थ का सोचना चाहिए, आखिर तुम्हें जीहू कंपनी ने ऐसे क्या बेनिफिट्स दिए हैं जो तुम उसको डिफेंड कर रहे हो? तो मिस्टर यांग कहने लगते हैं कि अगर आपको यकीन नहीं आ रहा है मेरी बात पर तो आप वैन से इसके बारे में पूछ सकते हैं, क्योंकि अब वो भी जीहू कंपनी की स्टाफ बन गई है। ये देखकर तो प्रोफेसर when बहुत ज्यादा हैरान हो जाते हैं। प्रोफेसर when जब घर आते हैं तो ये वैन से पूछते हैं कि तुमने हमें पहले क्यों नहीं बताया कि तुम अब जीही में काम करती हो? वैन झूठ बोलने लगती है कि जीहू कंपनी की साइंटिफिक रिसर्च हमारे हॉस्पिटल से ज्यादा अच्छी थी, इसलिए मैंने जीहू में काम करने का सोच लिया है। प्रोफेसर when अब इस पर गुस्सा करते हुए कहने लगते हैं कि तुम झूठ बोल रही हो क्योंकि तुम्हें हॉस्पिटल वालों ने फायर कर दिया है। वैन कहती है कि डैड आपको गलत फहमी हुई है, सुवियन सिर्फ मेरे से बदला लेने के लिए ये सब कुछ कर रही है। तो डैड कहते हैं कि वैन तुम अभी भी झूठ बोल रही हो क्योंकि वो पेपर सुवियन ने ही लिखा था। ये सुनकर वैन हैरान हो जाती है और इसी मोमेंट पर एपिसोड 25 खत्म हो जाती है।